हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम जानेंगे ऑनलाइन हरियाणा पुलिस पे किस प्रकार से आप RTI लगा करके अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं सूचना का अधिकार 2005 के अंतर्गत आप विभिन्न प्रकार की जो सूचनाएं हैं वो प्राप्त कर सकते हैं जो इसके दायरे में आती हैं। तो दोस्तों आप जानते ही हैं हरियाणा पुलिस में कई बार या लोकल पुलिस स्टेशन में ऐसी हमारी आमतौर पे घटनाएं हो जाती हैं जिनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या दस्तावेज प्राप्त करना चाहते हैं, या आपकी कोई ऑनलाइन एफआईआर या कोई भी एफआईआर की कॉपी आप दस्तावेज के रूप में लेना चाहते हैं, लेकिन वो आपको साधारण तरीके से नहीं मिल पाती है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जानकारी, दस्तावेज या केस पे क्या कुछ कार्रवाई हुई उसके बारे में यदि आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन अपने मोबाइल के माध्यम से ही इसके बारे में बिल्कुल साधारण सिंपल तरीके से प्राप्त कर पाएंगे। यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी संपूर्ण जानकारी प्रदान करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप कोई भी दस्तावेज चाहते हैं, अपने कोई भी आपने एफआईआर कराई है और उसकी कॉपी आप चाहते हैं तो आप उसको बिल्कुल सिंपल तरीके से यहाँ पे ले पाएंगे, वो भी अपने मोबाइल के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे केवल आपको दस रुपये पे करने हैं और यहाँ पे दस रुपये पे करने के बाद आपकी कोई भी बड़ी से बड़ी जानकारी है वो आप आराम से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं किस प्रकार से आप यहाँ पे RTI फाइल करेंगे और किस प्रकार से अपने जो दस्तावेज हैं वो प्राप्त करेंगे। तो इसके लिए आपको सिंपली हर समय हरियाणा की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। तो चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। आप चाहें तो इसको मोबाइल पे भी ओपन कर सकते हैं। आपको सिंपली haryanapolice.gov.in पर जाकर के लॉगिन करना है। लॉगिन के लिए आपको अपनी खुद की एक आईडी क्रिएट कर लेनी है, वो बिल्कुल फ्री है, आपको किसी प्रकार की पेमेंट यहाँ पे नहीं देनी है। तो यहाँ पे मेरे द्वारा वीडियो बनाया गया है किस प्रकार से आप आईडी क्रिएट करेंगे। यदि आप जानना चाहते हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है RTI और RTI इंफॉर्मेशन और RTI एप्लीकेशन। दोस्तों यहाँ से आप केवल RTI के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन RTI लगाने के लिए आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड की जरूरत रहती है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पेज पे आ जाते हैं उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है जैसे कि मैंने किया है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिटीजन यूजर नेम। तो यहाँ पे आपको सिटीजन लॉगिन करना है। इस साइड में एम्प्लॉयर कॉर्नर है, यहाँ पे आपको लॉगिन नहीं करना है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे सिटीजन लॉगिन करने के बाद आपको यूजर नेम और पासवर्ड ये आपको यहाँ से क्रिएट सिटीजन लॉगिन यहाँ पे क्रिएट करना होगा न्यू अकाउंट। तो यहाँ से आप न्यू अकाउंट क्रिएट करेंगे। उसके बाद जब आपका ईमेल आईडी रजिस्टर्ड हो जाता है, आपका यूजर नेम और पासवर्ड बन जाता है, उसके बाद आपको यूजर नेम और पासवर्ड से यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मेरे पास ये पहले से है तो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। आपके सामने पेज खुल के इस प्रकार से आ जाता है।
यहाँ पे हर समय का लोगो आपको देखने को मिल जाता है। उसके नीचे आपकी जितनी भी रिक्वेस्ट रहती हैं वो टोटली जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाती है। दोस्तों आपको एक विशेष तो विशेष बात का यहाँ पे ध्यान रखना होगा, जब आप यहाँ पे RTI फाइल कर दें उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च स्टेटस पे क्लिक करना है और यहाँ से आप RTI के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जब RTI आप फाइल कर दें उसके बाद आप स्टेटस देख सकते हैं और यहाँ पे दो तरह से आपको स्टेटस दिखाई देगा। यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे स्टेटस सर्च पे आप स्टेटस देख सकते हैं और यहाँ पे आपके द्वारा फाइल की गई RTI के रूप में जो आपने दस्तावेज मंगाए हैं, संबंधित दस्तावेज, वो यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। व्यू स्टेटस ऑफ RTI. मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे जैसे ही आप व्यू स्टेटस RTI पे क्लिक करेंगे तो मैंने यहाँ पे पहले RTI लगाई हुई है, लेकिन यहाँ पे RTI लगाने के बाद पुलिस विभाग के द्वारा एक ऑब्जेक्शन लगा दिया गया। तो आपको इन चीज़ों का विशेष तौर पे ध्यान रखना है। यहाँ पे जो मैंने आपको ऑप्शन बताए हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे द्वारा RTI फाइल की गई थी और इसका जो एप्लीकेशन नंबर है मेरे को दिया गया था। अब आप यहाँ पे देखेंगे एप्लीकेशन डेट देख सकते हैं और जिसके नाम से लगाई गई है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्शन इन्होंने मेरे, मेरे पास लगाया था जब मेरे को नॉलेज नहीं थी इस चीज़ के बारे में, पेमेंट स्टेटस। तो यहाँ पे मेरे को ऑप्शन देखने में थोड़ा समय लग गया। तो यहाँ पे देखिए टोटल अमाउंट रुपीज़ दो रुपये मेरे को पे करने थे अलग से, लेकिन वो मैं पे नहीं कर पाया। तो यहाँ पे इन्होंने मेरे को जो रिप्लाई है वो सबमिटेड दिखा दिया था। जब मैंने सर्च किया, जो स्टेटस था वो सर्च किया, तो इन्होंने मेरे को यही स्टेटस दिखाया कि आपकी जो एप्लीकेशन का रिप्लाई है वो हमने सबमिट कर दिया है। लेकिन यहाँ पे ये जो पूरा जो ऑब्जेक्शन इन्होंने लगाया है कि पेमेंट मैंने दो रुपये पे नहीं की है, वो इसलिए अलग से ऑप्शन में दिखाया गया। यहाँ पे यदि आप सर्च में क्लिक करेंगे तो ये आपको दिखाई नहीं देगा, तो आप बहुत ध्यान से देख लेंगे। यहाँ पे स्टेटस सर्च में आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ जैसे ही आप यहाँ पे स्टेटस सर्च पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कंप्लेंट की जगह पे आप सर्विस रिक्वेस्ट करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ सिंपली कुछ नहीं करना है, RTI यहाँ पे केवल डाल देना है और सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे केवल RTI रिप्लाई सबमिटेड। मैं केवल यहीं पे देखता रह गया और यहाँ पे देखिए मेरा एप्लीकेशन नंबर है और साथ में रिकॉर्ड स्टेटस आया हुआ है। लेकिन यहाँ पे और कोई, यहाँ पे जैसे कि मेरी पेमेंट को दो रुपये को लेकर के इन्होंने मेरी RTI रिजेक्ट कर दी है, तो इस प्रकार से यहाँ पे RTI का जवाब आपको नहीं मिलेगा, केवल RTI का जवाब आपको यहाँ पे मिलेगा। यदि आप यहाँ पे स्टेटस सर्च में करेंगे या ऊपर से ही सर्च करेंगे तो आपको ये कुछ भी दिखाई नहीं देगा। जब आप यहाँ पे आएंगे RTI व्यू स्टेटस पे, तो बहुत ध्यान से आपको देखनी है, बहुत ज़रूरी बात है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तब आपको ये स्टेटस यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए मैं अब आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे अब दिखा दिया है कि इन्होंने जो दो रुपये का अमाउंट है वो पे ना करने के कारण मेरी जो RTI है वो यहाँ पे रिजेक्ट कर दी है। तो इस प्रकार से आप इसको स्टेटस को चेक करेंगे। यदि आप ये स्टेटस को आप जो मैं बता रहा हूँ ये नहीं सुनेंगे ध्यान से तो आप स्टेटस इसका जान नहीं पाएंगे, ना डाउनलोड कर पाएंगे। तो अब जब आपकी RTI का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद यहाँ से आप अपनी RTI को डाउनलोड कर पाएंगे या दस्तावेज को डाउनलोड कर पाएंगे, जो भी जानकारी रहेगी वो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए अब दोस्तों आ, हम मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही आप होम पेज पे जाएंगे, होम पेज पे भी यहाँ पे स्टेटस को सर्च करेंगे तो वहाँ पे भी केवल यही दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे भी स्टेटस सर्च है, यहाँ पे भी आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा। जैसे कि यहाँ पे स्टेटस सर्च है, बिल्कुल सेम यही वाला है। जब आप यहाँ पे अपना कंप्लेंट नंबर आप डालेंगे या RTI का रेफरेंस नंबर डालेंगे तो यहाँ पे कुछ भी आपको दिखाई नहीं देगा। केवल आपका यहाँ पे RTI और व्यू स्टेटस पे ही ये RTI का जो पूरा जवाब है वो आपको मिलेगा। तो चलिए अब हम सबमिशन करके देख लेते हैं, सबमिट करते हैं न्यू RTI. तो यहाँ पे आपको सबमिट RTI पे क्लिक कर देना है। और मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल अच्छी तरह ये समझना चाहिए, जान लेना चाहिए जो मैंने आपको अभी अभी बताया हुआ है। तो चलिए मैं RTI आपको लगा के दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल के बारे में जानकारी देनी है। यहाँ पे आपको तीन स्टेप पूरे करने हैं। फर्स्ट में आपको पर्सनल डिटेल देनी है। तो चलिए अब यहाँ पे are you a C S C V L E, यदि आप एक वी एल ई हैं, सी एस सी होल्डर हैं तो आप यहाँ पे सी एस सी सेलेक्ट करेंगे, और यदि आप एक सिटीजन हैं तो यहाँ पे सिटीजन रहने देंगे। Select family I D, U I D, Aadhaar number. यदि आपके पास इस प्रकार से कोई भी दस्तावेज है जिससे आप यहाँ पे RTI लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप वो सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप फैमिली आईडी भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डालूंगा, तो मैं यू I D Aadhaar number यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं जो आधार नंबर है वो यहाँ पे डालूंगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल दिया है। जो कैंडिडेट है मैंने उन्हीं का आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाला है। उसके बाद आपको अथॉरिटिकेट कर देना है इसको यहाँ पे। तो उसके बाद आपको नेम यहाँ पे लिख देना है कैंडिडेट का, जो भी नाम रहेगा। लास्ट नेम में आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे यदि बीच में कोई नाम नहीं है, जैसे कि अरुण अरुण कुमार शर्मा है तो आपको पहले अरुण यूज करना है, फिर कुमार यूज करना है और फिर शर्मा यूज करना है। यदि अरुण कुमार है तो अरुण आपको फर्स्ट में लिखना है, बीच में खाली छोड़ना है और कुमार लास्ट वाले में लिख देना है। तो आपको इन चीज़ों का विशेष तौर पे ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको हैंगिंग की दिक्कत हो सकती है, तो आपको इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। कई बार अथेंटिकेशन में ये टाइम ले लेता है। जब आप यहाँ पे अथेंटिकेट करेंगे यहाँ पे थोड़ा बहुत समय कई बार लग जाता है, तो आपको वेट करना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे पहले आधार कार्ड नंबर डाला है, फिर कैंडिडेट का नेम डाला है और लास्ट नेम डाला है, फिर मोबाइल नंबर में जो फर्स्ट फाइव डिजिट हैं वो मैंने बीच वाले बॉक्स में डाले हैं और लास्ट वाले में फाइव डिजिट डाल दिए हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक रिलेशन घर में से चूज करना है, कोई भी चूज कर सकते हैं, फादर मदर जो भी रहे। तो यहाँ पे मैंने हस्बैंड चेंज किया है और नाम उनका आपको डाल देना है जो भी रिलेशन रहेगा। तो चलिए मैं डाल देता हूँ।
जब आप यहाँ पे रिलेशन डाल दें उसके बाद सबमिशन डेट नीचे की तरफ आ जाती है, आपको ईमेल आईडी अपनी शो हो जाती है। जो ईमेल आईडी आप डालेंगे यहाँ पे, आप बदलना चाहें तो यहाँ पे बदल भी सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पोस्टल एड्रेस आपको बहुत ध्यान से यहाँ पे डालना है। जहाँ पे आप आरटीआई मंगवाना चाहते हैं वहाँ का आपको एड्रेस डालना है। तो मैं यहाँ पे एड्रेस डाल देता हूँ, हाउस नंबर आप डाल देंगे। उसके बाद गली जोन सी भी रहेगी आपके गांव की, तो आपका हाउस नंबर नहीं है तो आप गांव का नाम भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं स्ट्रीट नेम डाल रहा हूँ तो मैं स्ट्रीट में गांव का नाम डालूंगा। हाउस नंबर मेरे पास में है तो ये, ये हाउस नंबर ज़रूरी भी नहीं है, आप खाली भी छोड़ सकते हैं। आप केवल अपने गांव का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं, जो भी गांव रहेगा आपका। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम लोकल्टी एरिया डालेंगे। उसके बाद आपको गांव का नाम यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद तहसील जो आपकी रहेगी, जो आपका ब्लॉक रहेगा, वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे सारी जानकारी दी गई है, यहीं से आपको डाल देनी है जो आपके आधार कार्ड पे होगी, जिसके नाम से आप आरटीआई लगा रहे हैं। उसके बाद आपको दूसरी सेकंड साइड में यहाँ पे कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। तो यहाँ पे आपको जो जानकारी है वो आपको सिंपली यहाँ पे फिल हुई मिलेगी, यहाँ पे आपको कुछ भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑफिस टाइप वो सिलेक्ट करना है जहाँ से आप अपनी क्वेरी चाहते हैं, जहाँ से जानकारी आप चाहते हैं, जहाँ से दस्तावेज चाहते हैं, वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पे चूज करना है। तो मैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ऑफिस से लेना चाहता हूँ, आप पुलिस हेडक्वार्टर पंचकूला वगैरह से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट से प्राप्त करना चाहता हूँ तो मैं डिस्ट्रिक्ट चूज करूँगा। उसके बाद मैं ज़िला चूज करूँगा, जो ज़िला रहेगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे किस माध्यम से आप यहाँ पे जो RTI है मंगवाना चाहते हैं, तो मैं बाय पोस्ट मंगवाना चाहता हूँ, तो मैंने बाय पोस्ट यहाँ पे लिख दिया है। अब आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है, RTI क्वेरी में आपको वो क्वेरी यहाँ पे लिख देनी है जो भी आप यहाँ पे क्वेरी चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले मंगवाई थी तो मैंने वही जानकारी यहाँ पे डाल दी है। श्रीमान जी कृपया निम्नलिखित जानकारी उपलब्ध कराएं। यहाँ पे मैंने डेट वगैरह डाल करके उसके बाद मैंने ये वाला केस आपके जो थाना थाना है उस उसमें डाला था और किस के अगेंस्ट था वो मैंने जानकारी यहाँ पे डाल दी है और उसकी जानकारी कृपया उपलब्ध कराएं। श्रीमान जी, उपरोक्त केस पर क्या कुछ कार्रवाई अभी तक की गई है उसके बारे में भी सूचना प्रदान करें। इस प्रकार से मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब मेरे को इतनी ही जानकारी चाहिए, यदि आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पे अधिक जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। और यहाँ पे यदि आपके पास बीपीएल राशन कार्ड है तो आप यहाँ पे टिक मार्क करेंगे और यहाँ पे आपको कोई भी फीस जो है वो अलग से पे नहीं करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बीपीएल राशन कार्ड की एक कॉपी अपलोड करनी है यदि आपके पास बीपीएल राशन कार्ड है। यदि आपके पास बीपीएल राशन कार्ड नहीं है तब आप इसको टिक मार्क नहीं करेंगे और यहाँ पे आपको जो फीस है वो पे करनी होगी। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस प्रकार से आपको फीस पे करनी है। तो दोस्तों, ये टोटल जानकारी डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो प्रोसेसिंग होने के बाद आपके पास ये रेडिकेट करके पेमेंट पेज पे ले लेके जाएगा। यदि आपने यहाँ पे दस रुपये नहीं पे किए हैं तब आपसे किसी प्रकार की पेमेंट के लिए नहीं बोला जाएगा। तो यहाँ पे आपको पेमेंट करनी है, ऑनलाइन किसी भी माध्यम से आप पे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया है हमारे सामने, please make the payment to register the RTI service. उसके बाद मेक पेमेंट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे थोड़ा समय अधिक लग सकता है तो आपको वेट करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने पेज खुल के आ गया है। प्रोसीड विद पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे कोई भी माध्यम यूज कर सकते हैं। आप internet banking, debit card, credit card, QR code, UPI के माध्यम से भी पे कर सकते हैं। तो मैं यूपीआई से इसको पे करूँगा। आप जिस माध्यम से चाहें वहाँ से इसको पे करके और इसकी फीस जो है वो दे सकते हैं। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे जो पेमेंट है वो पे कर दी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पेमेंट सक्सेस का जो मैसेज है हमारे सामने आ चुका है। ये रेडिकेट करके फिर से हमें उसी पेज पे लेके जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे आपको इस जो प्रिंट है उसको संभाल करके अपने पास में रखना है और आप यहाँ पे सर्विस नंबर देख सकते हैं जहाँ से आप एप्लीकेशन को लगातार ट्रैक करेंगे। तो ये आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले शुरू से ही बता दिया, आप मोबाइल से भी कर सकते हैं और इसको अपने लैपटॉप, मोबाइल से या किसी भी माध्यम से आप जिस डिवाइस से चाहें इसको एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इनका जो स्क्रीनशॉट है वो लेके अपने पास में रखूँगा ताकि मुझको इन फ्यूचर कभी भी कोई भी दिक्कत ना आए और मैं इसको ऑनलाइन जो है वो ट्रैक कर पाऊँ। तो मैं इसको सेव करूँगा। तो आप इसको सेव करके ज़रूर रखें अपने पास ताकि आपको समय से जो जानकारी है वो प्राप्त होती रहे।
तो मैं सेकंड RTI के नाम से इसको रख लूँगा। तो मैंने एक्नॉलेजमेंट नंबर और यहाँ पे इसको सेव कर लिया है। उसके बाद आप इसको क्रॉस कर देंगे और यहाँ से क्रॉस होने के बाद आप फिर से जो हर समय हरियाणा है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे दोबारा जा करके, जैसे मैंने आपको बताया था, ये एप्लीकेशन नंबर डाल करके और अपनी जो RTI है उसका स्टेटस लगातार देखते रहेंगे। इस बात का आपको विशेष तौर पे। तो जैसे ही आप यहाँ पे एप्लीकेशन को सबमिट कर देते हैं उसके बाद फिर से आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के साथ ही आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ध्यान रखें, मैंने पहले भी आपको बताया, यहाँ पे आपको RTI एक्ट सर्विस पे क्लिक करना है। यदि आप यहाँ पे स्टेटस सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे केवल आपको स्टेटस ही शो करेगा, यहाँ पे क्या कुछ कार्रवाई हुई है वो आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको रखना है और यहाँ पे साइड में दो ऑप्शन खुल जाएंगे। तो न्यू RTI हमने यहाँ पे सबमिट करी थी, लेकिन हम व्यू स्टेटस देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो पहली RTI थी वो यहाँ पे जो पेमेंट है उसको मैं समय से नहीं देख पाया था तो रिजेक्ट हो चुकी थी। अब यहाँ पे न्यू RTI मैंने फिर से लगाई है। अब यहाँ पे स्टेटस आप देखना चाहें इसका तो यहाँ पे लगातार जो स्टेटस है यहाँ पे शो होता रहेगा। आपको वेट करना है और यहाँ पे आपको अधिक समय नहीं दिया जाएगा। यदि आपसे पेमेंट के लिए कहा जाता है तब आपको फिर से पेमेंट यहाँ पे कर देनी है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपका जितना भी जो आपने डिटेल वगैरह जो भी डाली हुई है वो टोटली डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाती है, जो भी आप देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको टोटल जानकारी मिलेगी जो आपने यहाँ पे डिटेल डाली है। तो वेट करते हैं जब तक इस RTI का जवाब आता है, तो आपको वेट करना है और लगातार आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जैसे कि दो रुपये का यहाँ पे ऑब्जेक्शन लगा करके विभाग मेरे को जानकारी नहीं देना चाहता शायद, तो इस वजह से ऐसे छोटे मोटे ऑब्जेक्शन लगा करके और इसको बंद कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको इन चीज़ों का विशेष तौर पे ध्यान रखना है। तो चलिए दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपकी, आपको ऐसी ही महत्वपूर्ण लगातार जानकारियाँ मिलती रहें। तो फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।